हेलो, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप लोग सब अच्छे होंगे। ये सब देख करके आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा कि मैं विद्यालय परिसर में खड़ी हूँ, है ना? और उम्मीद करते हैं कि आप लोग सब अच्छे होंगे। मेरा ब्लॉग देखते हैं तो उसके लिए मैं thank you करती हूँ। और अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और जो नए फ्रेंड्स हैं वे सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा। और हम लोग आज थोड़ा जा रहे हैं Visit में गांव। बच्चों के लिए कुछ इंस्पायर अवार्ड का आया हुआ है, बच्चों से करवाना है, तो उसके लिए बच्चों से मिलने के लिए देखते हैं कितने बच्चे मिल पाते हैं या नहीं मिल पाते हैं, है ना। मिलेंगे तो दिखलाएंगे और नहीं मुलाकात होगी तो नहीं दिखलाएंगे। और जिधर जा रहे हैं उधर कस्तूरबा भी है, तो हम लोग कस्तूरबा भी चले जाएंगे, लेकिन इस इसके बाद वाला ब्लॉग में दिखलाएंगे कस्तूरबा Visit. और तीनों मैडम हम लोग तैयार होकर के गांव में बच्चों से मिलने के लिए जाने जाने के लिए गेट से निकल रहे हैं, जिस तरीके से कि आप लोग देख रहे हैं हम लोग तीनों बिल्कुल तैयार हैं। नहीं होगी। चलिए, कहाँ जा रहे हैं मैडम?
तो बच्चों का इंस्पायर्ड अवार्ड के लिए बोला गया है ना, तो बच्चों से संपर्क करने जा रही हूँ कि बच्चों को क्या क्या करना है, कैसे करना है, कहाँ दिखाना है, ये सब चीज़ बतलाने के लिए, क्योंकि बच्चों को तो स्कूल बुलाना नहीं है, तो उनके घर ही जाना पड़ रहा है हम लोगों को।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म। अच्छा हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
और हम लोग तीन टीचर जा रहे हैं इसी काम से।
हम्म अच्छा चलिए, ये हमारे विद्यालय का ये है रास्ता है। और हम लोग अभी जा रहे जिस तरीके की मैडम बोले इंस्पायर अवार्ड के लिए बच्चों से कांटेक्ट करने के लिए, है ना। और इस तरीके से हम लोग अब जा रहे हैं। चलिए, अब आप लोग ये मत बोलिएगा कि विद्यालय छोड़ के जा रहे हैं, क्योंकि बच्चों को विद्यालय बुलाना नहीं है। और जिधर जा रहे हैं उधर कुछ आवाज़ें भी आएंगी, क्योंकि बिल्कुल सड़क किनारे हैं, तो उस चीज़ को आप लोग थोड़ा सा इग्नोर कीजिएगा, ठीक है। गांव Visit तो होते ही रहता था बच्चों के साथ में, कुछ न कुछ अभियान चलते ही रहते थे, पर आज हम लोगों को बच्चों के बिना ही और बच्चों से मिलने के लिए ही जाना पड़ा। देखिए बिल्कुल एनएच के किनारे है और कुछ न कुछ आवाज़ आते ही रहेंगे, गाड़ी वगैरह की आवाज़ आएंगे ही। कहीं कहीं मैं म्यूट करके वॉइस ओवर की हूँ। और ये जो घर वगैरह दिख रहा है ये बिल्कुल हमारे जो विद्यालय परिसर है उससे सटे हुए हैं। और अब यहाँ से हमारी शुरुआत होती है गांव Visit के लिए, ठीक है। तो आप लोग बने रहिए।
और ये एक विशाल पेड़ है, देख रहे हैं, ये वाले पेड़ है।
गुलमोहर
हाँ और बगल में ही रोड है, देखिए, बिल्कुल सड़क के किनारे है। क्या करने ले जा रहे हैं इसको? बढ़नी बढ़नी बनाई भी?
हाँ।
ठीक।
और ये सब कोहड़ा और पेटकी है तो।
ये तो जंगली पौधा पेचकी नहीं है। ये बड़े पत्ते वाले के बारे में मुझे जानकारी नहीं थी तो मैडम लोग बतलाई कि ये जड़ी बूटी के काम में आता है, उन लोगों को जानकारी थी, मुझे पता नहीं था तो सुनिए क्या बतला रही हैं। इसका?
हाँ।
क्या चीज़ है?
एक दवा होता है मान कहते हैं इसको जब कफ सर्दी होता है बहुत ज़्यादा ना।
अच्छा हम्म। ये आप लोग देख रहे हैं। इसको क्या बोलते हैं बेटा? बतलाइए अब आप लोग।
ये है चोकर।
हाँ?
चोकर।
चोकर।
हाँ।
चोकर नहीं मैडम चौड़ा होता है।
हाँ बड़ा चोकर है ये। लेकिन खराब हो गया है यहाँ।
चाकोड़। जिसे कि अभी मैं दिखला रही थी वही चीज़ है चाकुड़। तो इसे कहीं कहीं पवाड़ कहा जाता है और इसका वैज्ञानिक नाम है केशिया टोरा। तो इसे ग्रामीण क्षेत्रों में सुखाया जाता है और इसे सुखौता बनाया जाता है।
है।
ग्रामीण क्षेत्रों में आ, इसका मतलब पाउडर बनाया जाता है सूखा सूखा वाला है ना और वो खाने में बहुत टेस्टी होता है।
गर्मी में।
उसका आप चोखा खा सकते हैं। आ, और क्या खा सकते हैं? हम लोग का झारखंड में तो हम लोग मार झोर बहुत खाते हैं है ना?
हाँ गर्मी के दिन में इसका माड़ बना के बनाते हैं और पेट को ठंडा करता है लू से शरीर को बचाता है।
हाँ। तो इस तरीके से बच्चों को खोजने जा रहे हैं और हम लोग सोचे कि कुछ आप लोगों को बस्ती का नज़ारा भी दिखला दे। देखिए, पशु भी सुबह से खा, अपना नाश्ता पानी करके आराम कर रहे हैं, है ना?
अपने परिवार के साथ बैठ।
हाँ पूरे परिवार, माता पिता और चार बच्चे लग रहे हैं। चलिए, लोग आगे चाहिए तब। थोड़ा थोड़ा कुछ कुछ दिखना चाहिए ना कि आप लोग भी हैं। पता नहीं चल रहा, सिर्फ़ आवाज़ सुनाई पड़ रही है। सारे पेड़ जो है देखिए सूख गया है। और ये कौन सा मंदिर बना है मैडम यहाँ पर?
बजरंग बली।
बजरंग बली का मंदिर बाद में बना है ना? था पहले से।
पहले से था लेकिन
अच्छा वो मंदिर था, ये वाला सेट बाद में बना है। और ये जो है गवर्नमेंट की ओर से हर गाँव में इस तरह की पानी की सुविधा दी गई है।
टंकी है क्या इसको बोला जाता है।
हाँ। देखिए, ये जंगली फूल है। हम लोगों के इधर में तो इसको थेथर बोला जाता है। अब पता नहीं क्या नाम है।
बड़ा सुंदर है।
है ना? थेथर का फूल।
नेनुआ का है।
हाँ नेनुआ का लत है। बारिश, बरसात के समय में ये सब सब नज़र आएगा। ये फिर इधर चकोड़ा है है ना। ये पत्ता तो अभी खराब हो गया, जब शुरू खिल मतलब पत्ता निकलता है तो उस समय इसको सुखाया जाता है।
ये क्या है मैडम?
ये देखिए, अगर कोई छोटे बच्चे जुड़े हुए हैं मेरे साथ, शहर के बच्चे हैं जो नहीं जानते हैं, तो इसको ओल कहा जाता ओल का पौधा कहा जाता है, ओल कंद होता है। इसको कच्चू, पेचकी, बहुत सारे नाम, मतलब बहुत सारे इसकी वैरायटी होते हैं, प्रजाति के होते हैं। तो ये हाँ, ये लाल डंठल वाला है और इसे पशु नहीं खाते हैं, इसलिए इसे घेरे के बाहर में लगा दिया जाता है। तो कुछ इस तरीके से हमारे विद्यालय वाले जो गांव है उसका दृश्य है। देखिए पशु भी नज़र आ रहे हैं, कुछ बच्चों से तो हमने मिला लेकिन आप लोगों से नहीं मिलवाए। और अब हम लोग कस्तूरबा विद्यालय पहुंचने वाले हैं और कस्तूरबा विद्यालय के पीछे भी एक बच्ची है, उनसे भी हम लोग मुलाकात कर लेंगे। और कस्तूरबा विद्यालय जाने का खास मकसद है कि हमें वहाँ से कुछ पौधे चाहिए अपने विद्यालय के लिए, और लाएंगे तो आप लोगों को दिखलाएंगे ज़रूर। तो ये ग्रामीण क्षेत्र की सड़क है और सड़कों की दशा और दुर्दशा आप लोग देखिए, है ना। बारिश में पूरा पा, पानी जमा हुआ है और दाएं बाएं जो है वो जो अभी मैंने कहा पवार के जो पौधे हैं और जंगली कुछ पौधे हैं सब भरे पड़े हैं, है ना। ये यहाँ पर एकदम अच्छा लग रहा है ये पत्ता सब ना, हरा हरा चकोड़ा। बार बार दिखला रही हूँ मैं, अगर किन्हीं को खाने का मौका लगे तो आप लोग खाइएगा जरूर। भाई साहब जा रहे हैं, चलिए।
या उत्तम कुमार।
ये जो भाई साहब हो कस्तूरबा विद्यालय में ही हैं। ये बट का पेड़ है और ये कस्तूरबा विद्यालय है। देख रहे हैं ना, इन इसका बाउंड्री बहुत बड़ा है। सिर्फ बाउंड्री ही नहीं दिखाई पड़ रहा है बड़ा, बल्कि ये विद्यालय भी बहुत बड़ा है और पूरे डिस्ट्रिक्ट में ये बड़ा है। और अब तो इसे मॉडल स्कूल भी घोषित कर दिया गया है। और कस्तूरबा विद्यालय में वे बच्चे आते हैं जो क्या होते हैं मैडम, किन बच्चों को रखा जाता है?
आ, छीजित बच्चों को।
छीजित छीजित यानी कि जो लोग विद्यालय छोड़े हुए रहते हैं, जिनके साथ बहुत सारी परेशानियां होती है, उन बच्चों को आर्थिक स्थिति भी खराब होती है, कुछ इसी तरह का नियम है।
आज कस्तूरबा विद्यालय से कोई अनजान नहीं है। मुझे लगता है कि हर प्रखंड में लगभग कस्तूरबा विद्यालय स्थित है। हम लोग कस्तूरबा पहुंच चुके हैं, लेकिन कस्तूरबा विद्यालय को थर्सडे वाला ब्लॉग में दिखलाएंगे, तो आप लोग बने रहिएगा। थर्सडे को ज़रूर से कस्तूरबा का ब्लॉग आएगा, आप लोग सभी कोई देखिएगा ज़रूर।
पूरे कड़ाके की धूप है और हम लोग मैडम लोग धूप में पक पक के ले जा रहे हैं, है ना। चलिए, जब वो रोपेंगे तो पता नहीं दिखला पाएंगे कि नहीं दिखला पाएंगे, क्योंकि हम लोग इतना ही में बहुत थक चुके हैं।
तब वहाँ पर आएगा। डाली सूख जा रहा है ना आपका।
ये आप लोग देख रहे हैं बहुत सारे पौधे हम लोग लेकर के जा रहे हैं और इन पौधों को हालांकि हमारा जो विद्यालय है उसको बार बार दिखलाए हैं और बार बार बतलाए हैं कि इतने सारे फूल पौधे ये सब हैं। तो अभी हम लोग लेकर के जा रहे हैं, बगल में ही कस्तूरबा विद्यालय है, तो वहाँ से कुछ पौधे लेकर के जा रहे हैं अपने विद्यालय में वृक्षारोपण करने के लिए, है ना मैडम? कैसा लग रहा है पौधा लेकर के?
मैडम मेरे स्कूल में तो बहुत सारे पौधे हैं, लेकिन जब मैं यहाँ आई देखने के लिए तो लगा कि इनके सामने मेरे यहाँ कुछ भी नहीं है।
हाँ।
तो मैं सोची कुछ पौधों को ले जाती हूँ जो मेरे यहाँ नहीं है।
अच्छा, चलिए, बहुत खूब।
इसमें पारिजात का पुष्प है, सिंदूर है।
हाँ,
तो जो पौधे लेकर के आए उसे रोपते हुए नहीं दिखला पाए, और आप लोगों को पसंद आता है तो लाइक शेयर और कमेंट कर दीजिएगा, और अगले ब्लॉग में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।